भारत के पड़ोसी राज्य बांग्लादेश में आरक्षण देने के खिलाफ गुस्सा इस कदर बढ़ चुका है कि अब हसीना सरकार गिर चुकी है और अब पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना ने भारत में शरण ले ली है। लेकिन उससे पहले ही शेख हसीना के भारत आने से पहले एन एस ए, रॉ और सेना की गोपनीय बैठक भी की गई थी। दूसरी ओर हसीना सरकार के गिरने से लेकर पड़ोसी राज्य में गृह युद्ध को लेकर प्रधानमंत्री से मुलाकात कर विदेश मंत्री ने सूचनाएं दी हैं। वहीं लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने सोमवार को संसद भवन परिसर में विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात की और बांग्लादेश के घटनाक्रमों पर विस्तार से चर्चा की। कांग्रेसी सूत्रों की माने तो ये मुलाकात संसद भवन परिसर में हुई। हालांकि उन्होंने इसके अलावा ताजा घटनाक्रमों पर ही बात चर्चा की, लेकिन इस बारे में विस्तार से कुछ भी नहीं कहा गया। फिलहाल भारतीय वायुसेना और अन्य सुरक्षा एजेंसियां पूर्व प्रधानमंत्री शेख हसीना को सुरक्षा प्रदान कर रही हैं और उन्हें सुरक्षित स्थान पर ले जाया जा रहा है। दूसरी ओर सीमा सुरक्षा बल यानी बी एस एफ ने सोमवार को बांग्लादेश में हुए घटनाक्रमों के मद्देनजर चार हजार छियानवे किलोमीटर लंबी भारत बांग्लादेश सीमा पर अपनी सभी यूनिट के लिए हाई अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं ताजा हालातों को लेकर कुछ बांग्लादेशियों ने क्या कुछ बताया है, उसे ध्यान से सुनिए।
दीदी, बांग्लादेश के जो प्राइम मिनिस्टर है, आपके देश के जो प्राइम मिनिस्टर है, उन्होंने जो है रिजाइन किया है, तो क्या कहेंगे इसके ऊपर?
जी।
क्या
तो अच्छा किया है ना, अच्छा ही किया है। हमारे स्टूडेंट के ऊपर बहुत जुल्म किया है उन्होंने, तो अभी तो अच्छा ही हुआ जो हुआ।
आगे क्या होगा?
आगे देखते हैं क्या होगा। अभी तो शायद मतलब सेना वाहिनी के हाथ में गया है ना, तो अभी देखा जाएगा सामने क्या होगा।
आम आदमी के हिसाब से आप क्या चाहते हैं?
हम अभी चाहते हैं जो भी गवर्नमेंट आए वो आगे से ऐसा ना ऐसा ना करे स्टूडेंट के साथ, यही चाहेंगे और क्या।
ठीक है सर, आपका नाम?
मेरा नाम मोहम्मद सफदर अली, नीलफामारी डोमर।
बांग्लादेश में कहाँ रहते हैं आप? सर, क्या अभी सूचना मिल रहा है आपको बांग्लादेश की तरफ?
बांग्लादेश सुना जे शेख हसीना देश छोड़ के चली गई है। अभी नया गवर्नर वो आपका चार्ज ले लेगा, उसके बाद क्या होगा ये तो हम नहीं बोल सकते हैं।
तो देश किस तरफ जा रहा है, क्या लग रहा है?
देखिए, बांग्लादेश का हालात कुछ दिन खराब था, अभी तो अभी तक खराब है, बाकी अल्लाह जाने क्या होगा।
तो आप लोग क्या चाहते हैं?
हम लोग अमन चाहते हैं, शांति चाहते हैं, चैन से रह सकें, चैन से खा सकें, बाल बच्चा लेके इत्मीनान से रह सकें, कोई कानूनी कोई चीज ना आए।